प्रेंट्स आचुके हैं हम पार्ट 10 लेके किसका? दो मिनट में दो ग्यान की बात होगा जी हाँ, सो लेट्स स्टार्ट दोस्तों आपने अपनी जिंदगी में अपनी किस्मत को कभी ना कभी तो जरूर कोसा होगा है ना, अब मैं आपको एक बंदे से मिलवाती हूँ इस बंदे का नाम है Marius Ketzeriski और ये पेशे से आर्टिस्ट है लेकिन इसके हाथ ही नहीं है और इसे इस बात को कोई अफसोस भी नहीं है बलकि ये इनी डिसेबल हातों से इस लेवल की ड्राइंग्स बनाता है जो कि नॉर्मल हातों वाले इंसान बनाने की सोच भी नहीं सकते अभी तक 700 से भी जादा वर्ल्ल क्लास पेंटेंग्स बना चुका है ये बंदा और एक मोटिवेशनल स्पीकर भी है दोस्तों इसे देखकर तो यही समझाता है कि कंडिशन्स चाहे कितनी भी घराब क्यों न हो अगर कोई इनसान अपने उपर विश्वास करके कुछ करने की ठान ले तो कोई टाकत उसे रोक नहीं सकती दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि हाड़ वर्क और सक्सक्स के लिए पागलपन किसे कहते है ग्रेट बॉक्सर मुहम्मद अली को तो आप जानते ही है उनका यह कहना है कि जब वो सिट अप्स करते थे तो वो शुरू से काउंट नहीं करते है वो sit-ups को count करना तब से शुरू करते थे जब sit-ups उनकी body में pain शुरू कर देता थे जी हाँ दोस्तों, वो ये कहते थे कि इसी से ही आपको अपनी body की strength और power का पता लगता महान लोग ऐसे ही महान नहीं होते, उनकी सोच उनकी महानता की निशानी होती एक और महान शक्स के बारे में बताता है, जिनका नाम है कीमत राए गुपता इन्होंने government school से retirement के बाद अपने आपको busy रखने के लिए दिल्ली के भागिरत palace में electrical appliance की एक दुकान खुए वहाँ एक salesman से इन्हें पता लगा की हैवल्स नाम की एक छोटी सी factory है जो की घाटे में चल रही है, इस वज़े से उसका मालिक उसे बेचना चाता है तब कीमत राए गुपता जी ने उस छोटी सी factory को 7 लाक में खरीदा था जो इंसान महनत करने से और रिस्क उठाने से नहीं ड़ता, उसे सफल होने से कोई नहीं रोक सकता तो friends, बताइए, कैसी लगी आपको ये दो मिनिट में दो ग्यान की बाते हैं तो कर लीजी लालटेन को follow और subscribe जाते जाते